तो इस क्वेश्चन में हमसे ये पूछा जा रहा है कि कार्बन 14 और कार्बन 12 का जो है वो रेशो गिवन है फॉसिल एक बोन के अंदर, एक जो मरा हुआ जानवर है, मरी हुई चीज़ है उसकी बोन के अंदर, और वो रेशो जो है वो वन फोर्थ है। तो हमें ये जानना है कि जो फॉसिल जो बोन है उसकी एज अप्रॉक्सीमेटली क्या हो सकती है, और हमें जो हाफ लाइफ है हमारे कार्बन की वो हाफ लाइफ हमें गिवन है। ठीक है, तो इसकी मदद से हम इसको मालूम करेंगे। सबसे पहले ये चीज़ हमें समझनी होगी कि फॉसिल फ्यूल वगैरह का इसमें जो है वो क्या। के लिए आप ये देख सकते हैं कि जो यंग बोन है उसमें कार्बन 14 की अमाउंट ज़्यादा होगी और वो आहिस्ता आहिस्ता डिके करेगा और कार्बन 12 की अमाउंट बढ़ेगी। कार्बन 12 की अमाउंट बढ़ रही है, इसका मतलब है वो कार्बन 14 को इनटेक नहीं कर रहा, बल्कि कार्बन 12 उसके अंदर रिमेनिंग है। तो कार्बन 14 की कम होने की वजह से उसमें से जो रेडिएशन की अमाउंट है वो भी क्या निकलेगी, कम निकलेगी। सो, इस क्वेश्चन में जो हमारी सोल्यूशन की अप्रोच है बड़ी आसान होगी। इसमें ऐसा हमें कोई गिवन की नीड नहीं है। हमारा सोल्यूशन की अप्रोच बहुत ही ईजी जो है वो इसमें हम रखते हैं। सबसे पहले हमारे पास सेम सिनेरियो होगा कि देखें एक हाफ लाइफ गुजरती है तो अमाउंट रह जाती है प्रीवियस के half, right, N upon two. ठीक है, एक हाफ लाइफ गुजरी तो टाइम कितना गुजरेगा, हाफ लाइफ है फाइव सेवन थ्री जीरो ईयर्स। ठीक है, उसके बाद जब हमारे पास सेकंड हाफ लाइफ गुजरेगी तो सेकंड हाफ लाइफ जब गुजरेगी तो टाइम हो जाएगा इसका डबल, फाइव सेवन थ्री जीरो का डबल हो जाएगा। तो दूसरे एंड पे हमारे पास यहाँ पर टाइम आ जाएगा, हम इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे या टाइम को ऐड कर देंगे तो it will be one one four six zero means eleven thousand four hundred and sixty years. ठीक है, और आपका जो रिमेनिंग अमाउंट है वो हो जाएगा फोर। तो यही हमारी रिक्वायरमेंट थी कि जो कार्बन ट्वेल्व का, कार्बन फोर्टीन से कार्बन ट्वेल्व का रेशियो है वो कितना रह जाए, वन फोर्थ। तो accordingly for one fourth remaining amount हमारे पास जो टाइम इलैप्स हुआ है वो अंदाजन होगा eleven thousand four hundred and sixty years. तो ये जो फॉसिल बोन है ये तकरीबन eleven thousand four hundred and sixty years old है, एंड that's our answer.